कि है अज़ो गाइज मैजी के उवर्ष में आपका स्वागत है तो आज की जो ट्रिक है यह बहुत सिंपल मैजिक ट्रेक्ट है ठीक है बहुत सारे लोग जो आप देख रहे हो जिमको कार्ड मैजी के वारे में नॉलेज है आप समझ होगे पर्फॉमेंस देखके ही लेकिन यह करने के लिए बैसी के लिए आपको समझाने के लिए है जादा कि आप कैसे सिंपल से एफेक्ट को एक सिंपल से टृक को कैसे बड़ीर में कर सकते है मेंакс तो सबसे पहले न करता दो शांप rented यर्जिया के सबसे ब्राइख सो आप कोई भी एक सलेट कर सकते ते सबोर fram ND valli मै आपके हैंड्स में दे दूँगा और ब्लू वाली से अपने ट्रिक करेंगे ठीक है कि ब्लू डेट को शेफल कर देता हूँ और कुछ कट्स लगा देता हूँ अगर आप यहाँ पर नहीं हूँ तो मैं शेफल करूंगा कहीं पे भी स्टॉप बोल सकते हो सपोस्च आप यहां स्टॉप बोलते हों तो यह कार्ड देख सकते हैं आपने स्टॉप किया इस कार्ड़े घरे भी तरी टॉलिए थीक है एक कार्ड उल्टा हो गया है बाकि सारे सीथे हैं और वो है एस और यह दोनों मैक्च करते हैं लेकिन ट्रिक अभी खतर नहीं हुई है अगर मैं इस कार्ड को लेके इस ब्लू बॉक्स में डालूँगा और इस ब्लू कार्ड को लेके रेड बॉक्स के अंदर डालूँगा और एक स्नैप के साथ दोनों ने पोजिशन चेंज कर ली है अब यहाँ पर जो कार्ड है यह रेड कलर का है और जो यहाँ पर कार्ड है वो ब्लू कलर का है यह थी ट्रिक उमीद है मुझे आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो के लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना आप मैं आपको सिखाता हूँ इस ट्रिक को करते हैं तो यह एक सिंपल से आइडिया था सिंपल सा फोर्स है उसको मैंने यूज करके काफी बड़ी ट्रिक में कनवर्ट कर दिया और जिससे बहुत अच्छे रियक्शन होते हैं आप किसी को भी दिखाऊँगे तो बहुत अच्छे रियक्शन मिलेंगे आपको तो इसके लिए आपको दो कलर की डेक्स चाहिए और आप कोई भी दो काड यूज कर सकते हो मैंने एस ऊफार्ट यूज किया दर ट्रिक में तो मैं यह यूज करूँगा आपको क्या करना है ब्लू वाला रैड में रखने है और रैड वाला ब्लू में स्टार्टिंग सी अब आपको कोई भी जो आपको पसंद है यह जैसे मैं रेट वाली को उनको पकड़ाँ उनको पकड़वाता हूं जैक तो इसको फिल्प करके कहीं सेंटर में रख सकते हो और इसको बॉक्स के अंदर परकूं good और यह वाला जो कार्ड है इसे लेकर बॉटम में रखने डेक्ट के ऐसे ठीक है और इसको भी बॉक्स के अंदर डाला है तो यह बेसिक इसका जो सेट अप है वो रहेगा ऐसे ठीक है अब स्टार्टिंग से क्या करना आपने पूछने स्पेक्ट्रेटों का आपको कौन सी डे चाहिए अगर रेड बोलते हैं तो बहुत अच्छी है आप उनको पगड़ा सकते हैं हाथ में और अगर ब्लू बोलते हैं तो आपको यह बोलना है यह होता है सब्सक्राइब अपने रेड वल्यूं को पकड़ा दिया अब यह ब्लू डेक है ठीक है अब आप इसे थोलोगे अब आपको ध्यान रखना है आप यह लास्वाला काड़ फ्लैश ना कर दो उन्हें दिखना नचीए कि लास्वाला का रेड कार्ड है तो इसके लिए आप सि आप सीख सकते हो आपको उपर से यह कट लगाना है दो कट लगाना है और तीन कर पर यहां से ऐसे वन टू और यह फोल्ड शफल लगता है जैसे काड्स मिक्स हो गया है लेकिन कोई भी काड़ अपनी पोजिशन नहीं किया यह लास्वाला का अभी भी भी लास्ट में तो आपको क्या करना है ऊपर से काड़ लेने धिरे धिरे ऐसे और शफल करना और उनको बोलने कहीं पर भी स्टॉप बोले को सब्सक्राइब स्टॉप और उनको लास्ट वाला काड निए वाला कार्ड निलिकी लास्ट वाला जो कि यह रहेगा ठीक है इसके बाद आप प्रेडिक्शन रहेगी और उनको बोलना कार्ज के फिर से जाए और उन्हें एक काड़ देखेगा जो की एस तैम पर बहुत अच्छे रियक्शन मिलते हैं लेकिन अभी आपको अगर नेक्स टैवल पर लेकर जाना है तो जैसे मैंने परफॉर्मेंस में किया था यह काड मैं आके ब्लू चमी ड्लू हो जाता है और युज रेड़ में हो जाता है इसके बभाई लयक्तिक लिए उसको अच्छा थेख आपको पशने पर पसंद आइब तो लाइक करना और मैंने पहले पुला सब्सक्राइब करना चैनल को अगर अब भी तक नहीं किया है और और भी टिडोरेस इसे आते रहेंगे थैंक यू